बता दे, इसवक्त की बड़ी और एहम जानकारी लखलो से सामनी आ रहा ही है, 17 ऐक्टबर को मुक्तार अंसारी जेल से तलब, इसवक्त की बड़ी और एहम जानकारी जो है आपको बता रहे हैं MP, MLA कोट में मुक्तार को किया गया तलब इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी जो है आप देख सकते हैं हाई कोट से सजा मिलने के बामले में तलब किया गया है 17 ओक्टोबर को मुक्तार को मिली जमानात का वारंट दिया जाएगा इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी जो है आपको बता रहे हैं आप देख सकते हैं आपकी टेलिविजिन स्क्रीन पर 17 अक्टूबर को मुक्तार अंसारी जेल से तलब किये गए है इस वक्त की बड़ी और एहम जानकारी लखनव से सामने आ रही है MP, MLA कोट ने मुक्तार को तलब कर दिया है हाई कोट से सजा मिलने के मामले में तलब किया गया है सवक्त की बड़ी और एहम जानकारी जो है लखनव से सामने आ रही है 17 अक्टूबर को मुक्तार अंसारी को मिली जमानत का वारंट भी जारी कर दिया गया है इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी जो है लखनव से सामनी आ रही है 17 उक्टोबर को मुक्तार अंसारी जहिल से तलब किये गए आप देख सकते हैं MP MLA कोट ने मुक्तार अंसारी को तलब किया इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ समवादाता जितेंदर चोहां जोड़ चुके हैं जितेंदर मुक्तार अंसारी को वारंट जारी करने के बाद आज तलब कर दिया गया है इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है देखे 17 अक्टूबर को मुक्तार अंसारी को जिल में तलब किया गया है MPMLN कोट ने तलब किया है और हाई कोट ने सजा मिलने के मामले में तलब किया है और 17 अक्टूबर को मुक्तार अंसारी को मिली सजा का वारंट दिया गया था जिसमें थाफ तर प्रिकाज रखता है, मुक्तार अंसारी को हाई कोट ने साथ साल की सजा चुनाई दिए, इस मामले में तलब किया गया है जिसमें थाफ तर प्रिकाज रखता है, जिसमें तर प्रिकाज बात की जाये तो इनकी मुश्किले कम होने करनाम नहीं ले रही है अब फाई कोट ने जिल में मुक्तार अंसारी को दलब किया है जी बहुत बहुत धन्यवाज यतिन्द चौहान तमाम जानकारी साचा करने के लिए अब को बता दें, MP MLA गोट ने मुक्तार अंसारी को वारंट जारी करने के लिए भी 17 ऑक्टोबर को आदेश जारी करती है हाई कोट से सजा मिलने के बाद इस मामले में तलब किये गए है 17 ऑक्टोबर मुक्तार अंसारी को जारी किया जाएगा इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी जो है लखनव से सामने आ रही है 17 ऑक्टोबर को मुक्तार अंसारी जेल से तलब किये जाएंगे MP MLA कोट ने मुकतार अंसारी को तलब किया है